ऐसी सर्दियों के दौरान काना ट्रिप हर नेचर लवर के बकेट लिस्ट में होनी ज़रूर चाहिए कुछ घंटों तक जंगल को एक्स्प्लोर करते हुए हम पहुंचे ब्रेक्फस्ट पॉइंट पर कुछ आलू बॉंडा खाते हुए आसपास बाग की मौजूदगी पर चर्चा कर ही रहे थे ठीक उसी समय हमें बताया गया कि नाले के पास कुछ हल चल हो रही है मैं बाग को देखने के लिए इतना एक्साइटेड था कि मैं अपने कैमरा को चालू करना ही भूल गया लखिली हमारे ड्राइवर खास साब को इस साइटिंग का फुटेज दूसरे जिपसी से मिल गया टाइगरे सुनेना ने एक हिरन को मार गिराया था और उसे पानी में घसीटते हुए ले जा रही थी कसम से मैंने पहले कभी ऐसा कुछ नहीं देखा था शाम के ढलने तक मेरे नए दोस्त भी बन गये थे और हम सफारी गेट के पास एक धाबे पर खाना खाने बैठे ही थे मुझे पता चला कि मेरे आगे का प्लान पूरी तरह से चौपट हो गया है इसके बारे में कल बताऊंगा